लोगसबा चुनाफ से पहले RSS की बड़ी मीटिंग आथ से भागवत समय संग की टॉप लीडर्शिप तीन दिन हर्याणा में रहेगी कई बड़े फैसले संभव राश्ट्य स्वयम से बग संगर RSS की अखिल भारतिय प्रदिनीधी सबा की बेहद महत्वपूर्ण बेठकास से हर्याणा में शुरू हो रही है 12 से 14 मार्च तक चलने वाली ये तीन दिन की मीटिंग पारिपत के समालखा एरिया में होगी वर्ष 2024 में होने वाले लोग सबाचुनाव से पहले RSS की टॉप लिडर्शिप की यह आखिरी बड़ी मीटिंग है इसलिए आसे इसमें संग और वीजेपी के बीच को ओर्डिनेशन का काम करने वाले कुछ चेहरे बदले जा सकते हैं इसके अलावा RSS के कुछ लोगों की जिम्मेदारिया बदलने का फैसला भी इसमें हो सकता है इस मीटिंग की एहमियत का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि RSS प्रमुक डॉक्टर मोहन भागवत चार दिन पहले ही समालखा पहुँच चुके है चार दिनों से समालखा एरिया के पट्टी कल्याना गाउं में खास तोर पर इस मीटिंग के लिए बनाए गए सेंटर में संके प्रमुक चेहरों से विचार मंतर ना कर रहे हैं अखिलभारतिय प्रतिनीदी सबा एबीपीएस की इस वार्षिक बैठक में देशबर से RSS के 1400 स्वें सेवग शामिल होंगे इनमें सरसंग चालक डॉक्टर मोहन भागवत वै सरकार वाहा दतत्रे होसबूले के साथ सभी सहे सरकार वाहा RSS की अखिलभारतिय कारेकार नी छेत्रिय वै प्रांतिय कारेकार नी संके निर्वाचित प्रतिनीदी और सभी विभाग प्रचारों के साथ साथ संके ही 34 अलग-अलग संगठनों के चुनिंदा निमंतरित स्वें सेवक शामिल होंगे ताज़ा अपडेट्स और बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकाश टीवी और बेल आइकन धबाना न भूले